फ्रेंड्स नमस्कार, जय हिंद। मैं kailash pradhan. फ्रेंड्स आज हम बात करने वाले हैं success के बारे में। success तो success हर कोई तो होना चाहती है। किसी को भी पूछा जाए, जैसे सब्जी वाला को पूछा जाता है कि भाई सब्जी ताज़ा है तो वो ना नहीं करेगा, सब्जी ताज़ा ही बोलेगा। उसी तरह किसी को भी पूछा जाए क्या तुम success होना चाहते हो, सफल होना चाहते हो, तो हर कोई तो बोलती है कि success तो होना चाहती हूँ। और success के लिए कई सारे साथी काम भी करते हैं, एक्शन भी लेते हैं, पर success हो नहीं पाते हैं। उसकी रीजन क्या है और कैसे हम हो पाएंगे, उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स एक बार की बात है, एक कुत्ता अपने खाने की तलाश में जंगल में भटक रहा था, तो अचानक उसकी नजर एक खरगोश के ऊपर पड़ी और जैसे ही खरगोश के ऊपर पड़ी उसने छलांग लगाई और उसको पीछा करने लगा। खरगोश को भी पता चल गया और वो भी भागने लगा। पीछा करते करते कुत्ता बहुत दूर तक भगाया, पकड़ नहीं पाई और खरगोश जाकर एक छोटी सी झाड़ के अंदर छुप गई और कुत्ता ढूंढते रही। थोड़ी देर बाद फिर से नजर आई, फिर से भगाया, फिर से दौड़ने लगा कुत्ता और खरगोश भी दौड़ने लगा। थोड़ी देर बाद फिर हार मान गई, कुत्ता पकड़ नहीं पाई और बहुत ऐसे समय चलते रहा। उसके बाद आखिर में कुत्ता थक गया और हार हार के एक छाव में बैठने लगा। उसी टाइम खरगोश बस उसी के ही आसपास में था, छुप के था। तो कुत्ता की जैसे नजर आई तो कुत्ता उसे पूछा, खरगोश भाई तो इतना बता, तेरे से मैं अक्कल से ज्यादा हूं, तेरे से मैं शक्ल से भी ज्यादा हूं, तेरे से वजन से भी ज्यादा हूं, तेरे से ताकत में भी ज्यादा हूं, फिर भी तुझे पकड़ क्यों नहीं पाई मैंने? तो खरगोश बोलती है, कुत्ता भाई बस फर्क इतना है, तू अपना लंच के लिए भाग रहा था और मैं अपनी लाइफ के लिए भाग रहा था, इसी कारण मैं जीत गया और तुमने हार गया। फ्रेंड्स यही होता है हमारी जिंदगी के साथ, हमारे कर्म के साथ, हमारी जो भी हम कामकाज करते हैं, अगर हम लाइफ, अपना फ्यूचर, अपना जिंदगी के हिसाब से नहीं देखते, उसी नजर से नहीं देखते, बस एक बार की हो, हो जाए, जैसे लंच के लिए कुत्ता भाग रहा था, एक बार लंच मिल जाए काम खत्म। तो ऐसी इरादा अगर हमारी रहेगी तो हम कभी success नहीं हो पाएंगे। इसीलिए फ्रेंड्स हमें बड़ी सोच, बड़ी इरादा, बड़ी नजर से काम करना पड़ेगा। फ्रेंड्स जैसे कोई रिचार्ज वाला बस क्या सोचता है, एक बंदा आया, दो सौ पांच सौ हजार की रिचार्ज किया, मुझे पांच दस रुपया मिल गया, काम खत्म। पर उसी तरह किसी फाइनेंशियल कंपनी में वाला क्या सोचता है, इस बंदे से मैंने मनी ट्रांजैक्शन करूंगा, पचास हजार या लाखों की साल या डेढ़ साल दो साल की वो प्लानिंग करता है, ज्यादा मुनाफा उनसे कमाता है।
ठीक है, उसी तरह एक लेबर को देखिए, बस दिन का काम करती है, शाम को उसका मतलब रहती है तीन सौ पाँच सौ मिल जाए, काम खत्म। पर उसके ऊपर जो ऑपरेट करती है वो चाहता है मैं महीना का काम करूं और महीना की आखिरी में मुझे पचास हजार लाख वो मिलने लगा लग जाए। और उसके ऊपर में जो रहती है और थोड़ा आइडियोलॉजी उसके पास होती है, वो वो सोचती है कि इस काम को मैंने पूरा करूं, मुझे चाहे साल लगे, चाहे दो साल लगे, चाहे छह महीना भी खत्म हो जाए, पर मुझे लाखों करोड़ में पैसा मिलना चाहिए। उसी हिसाब से हमारी जैसी सोच होती है ऐसी हिसाब से हमें पैसा मिलता है, हमें हमारी रोजगार मिलती है, हमें हमारी मंजिल मिलती है, हमें सफलता मिलती है। फ्रेंड्स, आपको पता चल गया होगा कि सफलता के लिए कितना जरूरी होती है हमारा गोल सेट। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो को लास्ट तक आपको सुनने के लिए, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक और शेयर बिल्कुल कीजिए और आपके एक प्यारे से comment जरूर दीजिए। और आपकी सर्कल में ऐसा कोई साथी है जो भी ऐसा परिस्थिति में चल रहा है तो उनके साथ में ये वीडियो शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद।